हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to ONLINE GYAN BY ANAND। तो साथियों, मैं आनंद मेहरा आप लोगों के लिए एक हिंदी व्याकरण का मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट लेक्चर लेकर उपस्थित हुआ हूँ। साथियों, आपको बता दें, इससे पिछला जो लेक्चर था हमारा हिंदी भाषा पर था, उसमें हमने हिंदी भाषा पर पूरी बात की, कैसे उसका उद्भव विकास हुआ और कैसे उसको संवैधानिक की स्थिति मिली और कैसे किसने उसको हिंदी भाषा को महत्वपूर्ण स्थान देने में योगदान किया और उसकी देवनागरी लिपि और उपभाषाएँ डिस्कस की। तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम उसके 100 से ऊपर यानी 120, 130 प्रश्न को डिस्कस करेंगे और विथ इम्पोर्टेंट शॉर्ट फैक्ट के साथ। तो आपको वह लेक्चर देखने हैं तो जाइएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जल्दी जल्दी जाइएगा। तो उसके बाद इस सीरीज़ को करो। इस यह पूरी टेस्ट सीरीज़ आपको पीडीएफ फॉर्मेट में कहाँ मिलेगी, यह वीडियो में ही आपको पूरा जानकारी मिलेगी। तो ज़्यादा आपका समय नहीं लेते हैं साथियों, चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न का। शब्द किसे कहते हैं? इसका सही आंसर आपको इन दो में से चूज करना है। तो सही आंसर है एक या एक से अधिक शब्द सार्थक वर्ण समूह होते हैं उसे शब्द कहते हैं। दूसरा प्रश्न, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा माना गया है? तो इसका सही आंसर है अनुच्छेद 343 भाग ए में संविधान के अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा माना है, न कि राष्ट्रभाषा। राजभाषा अलग है, राष्ट्रभाषा अलग है। राष्ट्रभाषा संवैधानिक शब्द नहीं है, जबकि राजभाषा एक संवैधानिक शब्द है, ये आप ध्यान रखो। तीसरा प्रश्न, भाषा के प्रमुख अव्यय कौन है? तो भाषा का जो प्रमुख अव्यय है वर्ण, शब्द, पद और वाक्य। वर्ण को मिला के शब्द बनता है, शब्द को मिला के पद बनेंगे और पद को मिला के एक वाक्य का निर्माण होता है। चौथा प्रश्न, भाषा का निर्माण होता है मूक संकेतों से या व्यक्त संकेतों से। कोई भी भाषा होती है, जब हम उसको अपने मुँह से व्यक्त करेंगे यानी ध्वनियों के रूप में व्यक्त करेंगे, चाहे इंग्लिश हो, चाहे अंग्रेजी हो, चाहे संस्कृत हो, तो जब हम मुँह से बोलेंगे तब तो पता चलेगा कि यह भाषा कौन सी है। तो व्यक्त संकेतों से किसी भाषा का निर्माण होता है। अगला प्रश्न, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई क्या है? जो सबसे छोटी इकाई भाषा की यह है ध्वनि है। जब मुंह से कोई चीज़ें बोली जाती है तभी तो वो शब्दों के रूप में लिखी जाती है। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होगी? ध्वनि होगी। तो अगला छठा प्रश्न, अशोक के शिलालेख ब्राह्मी लिपि में वो किस भाषा में लिखित हैं? तो अशोक के जो शिलालेख मिले हैं साथियों वो प्राकृत भाषा में ही लिखे हैं। सातवां प्रश्न, अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए क्या प्रयुक्त किया है? तो अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए हिंदवी शब्द का प्रयोग किया है। अगला प्रश्न, पूर्व हिंदी का संबंध किसे माना गया है? तो पूर्वी हिंदी का संबंध जो किससे मांगा गया है आपको याद रखना है साथियों, इसका सही आंसर आपका अर्धमागधी अपभ्रंश। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है भी। अगला प्रश्न, हिंदी की कितनी बोलियां हैं? हिंदी की अभी कितनी बोलियां प्रचलित हैं साथियों? 5 उपभाषाएं और 18 बोलियां हैं। कोई भी भाषा, हमने क्या कहा था, जब कोई भी उपभाषा क्या होती है, जब इसमें क्षेत्र थोड़ा सा बड़ा और इसमें साहित्य रचना हल्का फुल्का होने लग जाती है तो उपभाषा हुई। और उपभाषा की कई बोलियां होती हैं। कोई भी एक भाषा होती है, भाषा की कुछ उपभाषाएं होती हैं और उपभाषाएं की अनेकों बोलियां होती हैं। तो बोलियों में क्या होता है, साहित्य रचना नहीं होती और क्षेत्र विस्तार भी नहीं होता, और उपभाषा में हल्का फुल्का क्षेत्र विस्तार होने लग जाता है। जब साहित्यकार एक साहित्य में भाषा के रूप में उस बोली को स्थान देने लग जाती हैं तो वो बोली न रहकर भाषा बन जाती है। तो आपको याद रखना है हिंदी की अट्ठारह बोलियां हैं और पांच उपभाषाएं हैं। अगला प्रश्न, राजकीय कार्यों में प्रयुक्त भाषा को क्या कहते हैं? हमने आपको बताया कि राजकीय कार्यों में जो क्या प्रयुक्त होती है, राजभाषा, न कि राष्ट्रभाषा। जब किसी भी संबोधन करने के लिए चाहे कहीं पे भी एक पूरे राष्ट्र की भाषा होती है तो उसे हम राष्ट्रभाषा कहते हैं। राष्ट्रभाषा एक संवैधानिक शब्द नहीं है, बल्कि राजकाज की भाषा हमारी हिंदी है, तो उसे हम तभी राजभाषा का दर्जा हमारे संविधान में मिला हुआ है। अगला प्रश्न, हिंदी की उपभाषाएं कितनी हैं? हमने आप, आपको बताया हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं, पांच उपभाषाएं और अठारह बोलियां हैं। बारहवां प्रश्न, हिंदी अपनी किस बोली का मानक रूप है? तो हिंदी अपनी किस खड़ी बोली का। और तेरहवां प्रश्न, भारत में भाषाओं का साहित्यिक विकास क्रम माना जाता है। तो भारत में जो भाषाएं जो बनी थी वो संस्कृत से बनी, तो इसका सही क्रम क्या होगा? संस्कृत, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश। चौदहवां प्रश्न, पाणिनि की रचना का क्या नाम है? तो पाणिनि की अष्टाध्यायी एक रचना है, तो इसलिए अष्टाध्यायी इसका सही आंसर बी हो गया। पंद्रहवां प्रश्न, व्याकरण से किसके अस्तित्व की जानकारी नहीं मिलती? व्याकरण से किसके अस्तित्व की जानकारी नहीं मिलती साथियों? लिपि की। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है आपका। सोलहवां प्रश्न, हिंदी भाषा की लिपि क्या है? तो हिंदी भाषा की लिपि क्या है? देवनागरी लिपि है। देवनागरी लिपियाँ और कोई भी लिपि जो लिपि है वो किससे निकली है? ब्राह्मी लिपि से निकली है। बट क्वेश्चन के अनुसार हिंदी भाषा की लिपि क्या है? देवनागरी लिपि है, ये आपको याद रखना है। और ये देवनागरी लिपि कहाँ से बनी है? ब्राह्मी लिपि से। हिंदी को मानक रूप प्रदान करने का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया था? तो हिंदी को मानक रूप देने के लिए मानक रूप उसका सर्वप्रथम प्रयास किसने किया था? किशोरी दास वाजपेयी ने। अठारहवां प्रश्न, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किसकी रचना हिंदी भाषा में की है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने किसकी रचना हिंदी भाषा में की है? ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न आपका, सत्यार्थ प्रकाश। उन्नीसवां प्रश्न, कन्नौजी हिंदी की किस उपभाषा की एक बोली है? तो कन्नौजी हिंदी की किस उपभाषा की बोली है? तो ये भी इंपॉर्टेंट आपका प्रश्न हो सकता है। इसका सही आंसर है आपका पश्चिमी हिंदी। साथ ही आपको इन उपभाषाओं को जरूर याद कर लें, क्योंकि यहाँ से आपका प्रश्न जरूर बनता है। कोई भी एक बोली होती है, जैसे अपभ्रंश है ना, अपभ्रंश के बाद अपभ्रंश से क्या बनी? आधुनिक आर्य भाषाएं बनी। इस आधुनिक आर्य भाषाएं ही जो है हमारे आधुनिक हिंदी का रूप लिया। तो पहले आपको अपभ्रंश याद रखना है, फिर अपभ्रंश से ही आपकी आधुनिक आर्य भाषाएं बनेंगी। ये हमने उसमें लेक्चर में डिस्कस किया है।
तो कौन बिहारी हिंदी की बोली है? बीसवां प्रश्न, ये भी आपका मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो कौन बिहारी हिंदी की बोली है? मगही जो है बिहारी हिंदी की बोली है। भाषा का आरंभ होता है, भाषा का आरंभ किससे होता है साथियों? ध्वनि से होता है, आपको याद रखना है, भी आपको याद करें पता ही हुआ। अगला प्रश्न, कौन पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है? कौन पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है? इस दोनों ऑप्शन में से आपको उस ऑप्शन में टिक करना है जो उसका सही आंसर है ब्रज भाषा। तो पूर्वी हिंदी क्या है, पश्चिमी हिंदी क्या है, यह आपको पता चलेगा जब आप पढ़ोगे क्या उपभाषाओं को, तो इसलिए आपको वो लेक्चर जरूर देखना है। कौन सी एक भाषा है, इनमें से आपको याद रखना है कि कौन सी एक भाषा है। मेवाती, मारवी और बुंदेली ये क्या है? उपभाषा है, न कि भाषा। जबकि पाली क्या है? एक भाषा है। इसका सही आंसर बी है आपका। किसने मैथिली में भी रचनाएं की? इन दोनों में से आपको उस लेखक का नाम बताना है, उस रचनाकार का नाम बताना है जिसने साथियों क्या की है, मैथिली में भी अपनी जो है रचनाएं की हैं। इसका सही आंसर आपका विद्यापति। तो नेक्स्ट प्रश्न है आपका पच्चीसवां वाला, कौन सा प्रांत हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है? तो इन दोनों में से आपको उस प्रांत का नाम बताना है जो हिंदी बेल्ट का नहीं है, वो कौन सा है? गुजरात। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को। कि क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन संविधान में चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा का दर्जा मिला हुआ था। बिहारी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका है। तो बिहारी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती? अवधी, मगही, भोजपुरी जो है बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती हैं। निम्न में से निम्न किस देश में हिंदी बोली लिखी जाती है? तो इस इन देशों में से आपको याद रखना है, भारी देश है, इनमें से किस देश में हिंदी बोली भी जाती है और लिखी भी जाती है। इसमें से बी आपका आंसर सही है, मॉरिशस। अगला प्रश्न उनतीसवां वाला, मेवाती हिंदी किस उपभाषा वर्ग से संबंधित है? तो इन उपभाषाओं की आपको सीरीज दे रखी है, यानी तीन ऑप्शन दे रखे हैं, उसमें से आपको टिक करना उस उपभाषा को जो मेवाती हिंदी के रूप में जानी से संबंधित है। तो इसमें से सही आंसर आपका राजस्थानी। तीसवां प्रश्न, हिंदी की उपभाषा पहाड़ी की नहीं है। हिंदी की उपभाषा एक पहाड़ी भी है, इनमें से आपको बताना है कौन सी नहीं है। तो गढ़वाली तो है, कुमाऊनी है और कोंकणी जो है पहाड़ी की उपभाषा नहीं है। इकतीसवां प्रश्न, भाषा संस्कृत की किस धातु से निष्पन्न से हुई है? तो भाषा भाष शब्द से हुई है, आपको हमने वीडियो के फर्स्ट में ही बताया। बत्तीसवां प्रश्न, कौन सा शब्द फारसी का नहीं है? तो इनमें से आपको बताना है कि वो कौन से शब्द हैं जो फारसी से नहीं लिया गया। आपको पता होगा साथियों, हिंदी का जो उद्भव हुआ किससे हुआ? सिंधु से हुआ। जब बाहरी क्षेत्र के जो भी दल थे यहाँ पे आए तो सिंधु के रास्ते ही वो आए थे और सिंधु को बाद में फारसी में क्या पढ़ने हुआ पढ़ पढ़ा गया, हिंदू पढ़ा गया। तो इसी से आप हिंदू और हिंदी, हिंदुस्तान ये सब जो है फारसी शब्द हैं, बट कि संस्कृत जो है हमारा देसी ही शब्द है। अगला प्रश्न, पाली को आ, कौन सी भाषा बोला जाता है? पाली को देश भाषा भी बोला जाता है क्योंकि सबसे पहले यही इसी में ही रचना हुई। तो चौंतीसवां प्रश्न, मागधी किस भाषा को कहते हैं? मागधी किस भाषा को कहते हैं? आपको इनमें से पाली और प्राकृत में से याद रखना है। मागधी किस भाषा को कहते हैं साथियों? पाली को। पैंतीसवां प्रश्न, व्याकरण दर्पण किसकी रचना है? तो व्याकरण दर्पण किसकी रचना है साथियों? शिव पूजन सहाय की। तो छत्तीसवां प्रश्न, हिंदी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस भाषा रचना में हुआ है? तो इसमें से छत्तीस का आपका सही आंसर जो होगा वो होगा फारसी में। अगला सैंतीसवां प्रश्न, रामचरितमानस किस बोली की साहित्य रचना है? तो रामचरितमानस तुलसीदास ने किसमें लिखी थी? अवधि में लिखी थी। अड़तीसवां प्रश्न, पटना किस बिहारी बोली के लिए प्रसिद्ध है? पटना में कौन सी बोली जाती है साथियों बोली जिसके लिए प्रसिद्ध है वो? मगही। उनचालीसवां प्रश्न, भाषा के द्वारा मनुष्य अपने विचार दूसरों तक पहुंचाता है, यह किसका कथन कथन है? कामता प्रसाद गुरु का। जब कोई बोली भाषा बोली या भाषा व्या व्याकरणिक ढांचे में ढलकर व्यवस्थित रूप में ग्रहण हो जाती है उसे भाषा क्या कहते हैं? फिर परिनिष्ठित भाषा कहने लग जाते हैं। इकचालीसवां प्रश्न, हिंदी भारत के कितने राज्यों की राजकीय भाषा है? दस जो है राजकीय भाषा है, यानी राजकाज इन दस देशों में, दस भारतीय राज्यों में होता है। देवनागरी किस भाषा की लिपि नहीं है? तो इनमें से लिपियों को आपको देखना है और बताना है कि इनमें से किस लिपि में देवनागरी लिपि का यूज नहीं होता। इसमें सही आंसर है आपका उर्दू का। तैंतालीसवां प्रश्न, तमिल भाषा की लिपि कौन सी है? इन दोनों में से आपको बताना है कि तमिल भाषा की लिपि कौन सी है। द्रविड़ इसका सही आंसर है। कौन हिंदी की उपभाषा नहीं है? तो ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको याद रखना है कि हिंदी की उपभाषा इसमें से कौन नहीं है। डी आपका दक्षिणी जो है हिंदी की उपभाषा नहीं है। पैंतालीसवां प्रश्न, मध्यकाल में काव्य भाषा के रूप में सर्वाधिक प्रचलित है। तो मध्यकाल में काव्य भाषा के रूप में कौन से प्रचलित है? ब्रज भाषा। ब्रज भाषा में साथियों उस समय मध्यकाल में काफ़ी काव्य रचनाएं हुई। छियालीसवां प्रश्न, अमीर खुसरो की रचनाएं किस बोली में रचित हैं? तो अमीर खुसरो की जो रचनाएं हैं खड़ी बोली में प्रचलित हैं। भारत में कितनी बोलियां बोली जाती हैं? तो भारत में हिंदी की कितनी बोलियां बोली जाती हैं? लगभग 436 बोलियां। खड़ी बोली का भारत में कितनी बोलियां बोली जाती हैं? ये 436 है।
हिंदी की नहीं, कितनी बोलियों में है। खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है? तो मगही या कौरवी, इसमें से आपको याद रखना है खड़ी बोली का दूसरा नाम, ये भी इंपॉर्टेंट। खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है? कौरवी है। उनपचासवां प्रश्न, हिंदी की मूल उत्पत्ति किससे हुई है? तो इनमें से आपको बताना है हिंदी की जो मूल उत्पत्ति हुई है वैदिक संस्कृत से हुई है। बोलने वालों की दृष्टि से हिंदी का विश्व में स्थान कौन सा है? तीसरा स्थान है साथियों। विनय पत्रिका लेखक कौन है? विनय पत्रिका का लेखक कौन है? तुलसीदास हैं। बावनवां प्रश्न, हिंदी शब्द किसका दिया हुआ है? आर्यों का या यूनानियों का? आर्यों का नहीं है, आर्यों ने संस्कृत दिया है था साथियों, न यूनानियों का जो है हिंदी शब्द दिया हुआ है। तिरपनवा प्रश्न, हिंदी का पहला उपन्यास लाल श्रीनिवास द्वारा लिखित कौन सा है? तो इसका सही आंसर आपका परीक्षा गुरु। चौवनवा प्रश्न, देवनागरी का सबसे पहले प्रयोग कहाँ हुआ था? तो देवनागरी का जो सबसे पहले प्रयोग हुआ था, इसमें से आपका ए आंसर सही है, गुजरात राजा जयभट्ट के शिलालेख में। पचपनवा प्रश्न, पद्मावत जो जिस किसकी रचना है? जायसी की। दो प्रश्न मिल गए आपको, जायसी ने लिखा था पद्मावत, तो किस भाषा में लिखा था? तो इस दोनों में से जो सही आंसर आपका बुंदेली में। तो पचपन का आपको सही आंसर देना है, तो वो है आपका बुंद। तो पचपन तो फिफ्टी फाइववां प्रश्न है हमारा, पद्मावत जायसी ने लिखा था, वो किस भाषा में लिखा था उनने? इसका आपका सही आंसर है अवधि। तो पद्मावत जो किसकी रचना है? जायसी की, और किस भाषा में लिखा था उनने पद्मावत को? अवधि में। पाली भाषा संबंध किससे? पाली भाषा संबंध किससे है साथियों? बहुत गौतम बुद्ध ने जो सारे अपने उपदेश दिए थे पाली भाषा में ही दिए थे, तो आपको याद रखना पाली भाषा का संबंध बौद्ध धर्म से है। सत्तावनवां प्रश्न, पदावली किस भाषा में लिखी गई थी? तो पदावली भी एक एक रचना है जिसको किसने लिखा था? विद्यावती ने। तो विद्यावती की रचना पदावली किस भाषा में लिखी गई थी? तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है, इसका सही आंसर आपका मैथिली। अट्ठावनवां प्रश्न, हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति हुई है किससे हुई है साथियों? हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति सिंधु से, आपको हमने पहले ही बताया था, क्योंकि सिंधु के रास्ते ही वो जो भारी दल थे, यानी जो भारत में राज करने के लिए आए थे, चाहे आप लोग अंग्रेजों मान लो, चाहे पुर्तगाली मान लो, चाहे आप फ्रांसीसी मान लो, तो इसी रास्ते वो यहाँ आए थे, सिंधु के रास्ते ही भारत आए थे। तो इसीलिए सबसे पहले जो भारत में उनने कदम रखा सिंधु नदी पार कर कर ही रखा, तो इसीलिए उनने सिंधु देश कहा। फिर इसे ऐसे ऐसे हिंदू देश पड़ा, फिर हिंदू देश इसको शॉर्ट फॉर्म में हिंदी कहा जाने लगा। तो हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति सिंधु से हुई है। वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है, तो वर्तमान हिंदी जो प्रचलित रूप में आई खड़ी बोली का ही प्रचलित रूप है। साठवां प्रश्न, ब्रजबुली नाम से जानी जाती है कौन सी? पुरानी बांग्ला। इकसठवां प्रश्न, तो इकसठवां प्रश्न, ब्रज भाषा है, यानी ब्रज भाषा किसकी उपभाषा है साथियों? पश्चिमी। तो बासठवां प्रश्न, बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? तो इसका सही आंसर आपका पूर्वी हिंदी। तिरसठवां प्रश्न, हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित है? तो शौरसैनी या ब्रचंड। तो इसका सही आंसर आपका शौरसैनी से जो प्रभावित है, किस अपभ्रंश से है? खड़ी बोली शौरसैनी से। चौंसठवां प्रश्न, मारवाड़ी का पुराना साहित्य किस नाम से प्रसिद्ध है? तो मारवाड़ी का पुराना साहित्य किस नाम से प्रसिद्ध है? डिंगल नाम से। पैंसठवां प्रश्न, निम्न में से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? तो बुंदेली, बघेली, ब्रज, कन्नौज से आपको इन चारों में से एक ऑप्शन टिक करना है जो पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। इसका सही आंसर और राइट आंसर आपका बघेली। इसके अनुसार राजस्थानी बघेली, राजस्थानी भाषा वाक्य विन्यास की दृष्टि से किसका अनुसरण करती है? तो उसका सही आंसर है गुजराती का। ढूंढाड़ी बोली है किसकी है? पश्चिमी राजस्थान की, पूर्वी राजस्थान की, दक्षिणी और उत्तरी राजस्थान की। इसका सही आंसर है आपका पूर्वी राजस्थान की बोली जो है ढूंढाड़ी है। अगला प्रश्न, पूर्वी पहाड़ी प्रसिद्ध नाम है किसका? नेपाली का। ये इन ऑप्शन में से देख के आपको पता करना है। बैसवाड़ी, बैसवाड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है? तो बैसवाड़ी बोली किसो का दूसरा नाम क्या है? ब्रजभाषा या अवधि? तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है आपका। अवधि का नाम क्या है? बैसवाड़ी बोली। सत्तरवां प्रश्न, दक्कनी हिंदी को खड़ी बोली का विकसित रूप किसने कहा था? तो दक्कनी हिंदी है जो उसको खड़ी बोली का विकसित रूप इन तीनों में से किसने कहा था? तो ये भी एक अच्छा प्रश्न हो सकता है, बाबूराम सक्सेना। इकहत्तरवां प्रश्न, अपभ्रंश के परिनिश्चित रूप को पुरानी हिंदी के नाम से किसने पुकारा था? तो भोलानाथ तिवारी, हजारी प्रसाद और चंद्र शर्मा गुलेरी, इनमें से किसने अपभ्रंश के परिनिष्ठित रूप को पुरानी हिंदी कहा था? इसका सही आंसर है साथियों आपका चंद्र शर्मा गुलेटी। एक उपनाम है तो बांगरू, राजस्थानी और खड़ी बोली में से आपको बताना है कि जाटू किस उपबोली का नाम है। इसका सही आंसर है आपका बांगरू। तिहत्तरवां प्रश्न, पुरानी हिंदी का प्राकृत भांस नामकरण किस विद्वान ने किया था? इसमें से आपको बताना है कि पुरानी हिंदी का प्राकृत भांस का नामकरण आचार्य शुक्ल ने। राजस्थानी का विकृत रूप जो बही खाता लिखने में प्रयुक्त होता है, तो इसमें से कौन सी लिपि में राजस्थानी में बही खाता लिखने में प्रयोग होता है? इसका सही आंसर है आपका महाजनी लिपि। राजस्थान में बदल गया तो सेवेंटी फाइववां प्रश्न, राजस्थानी में किस बोली में प्रारंभिक सौ व्यंजन ह में बदल गया है? तो आपको राजस्थानी में ही उत्तर है आपका क्या? मारवाड़ी।
सतहत्तरवां प्रश्न, एक मनई के दुई बेटुए रहीन किस बोली का है? तो यह जो एक लाइन दे रखी है और यहाँ इसमें बताना है आपको कि यह लाइन किस भाषा से मेल खाती है, यानी भोजपुरी या कन्नौजी। तो इसका सही आंसर जो आपका भोजपुरी भाषा है साथियों की, एक मनई के दुई बेटुए। तो अगला प्रश्न, बुंदेली भाषा का शुद्ध रूप कहा जाता है? बुंदेली भाषा शुद्ध रूप में कहाँ बोला जाता है? इसका सही आंसर आपका झांसी में। तो बुंदेली भाषा है उसको शुद्ध रूप में झांसी में बोला जाता है। अगला अस्सीवां प्रश्न हो गया है हमारा, इंदौर, उज्जैन, देवास में निम्न में से कौन सी भाषा बोली जाती है? मालवी। अगला प्रश्न, निम्न में से किस बोली का स्वतंत्र साहित्य नहीं है? इसका सही आंसर आपको बघेली, यानी बघेली में अभी तक कोई स्वतंत्र साहित्य नहीं बनाया गया है। अगला प्रश्न, भाषा के अर्थ में हिंदी का प्रयोग कब से मिलता है? लगभग पंद्रहवीं शताब्दी से। तिरासीवां प्रश्न, हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास पुस्तक के लेखक कौन है? इसमें से आपको बताना है कि वह कौन सा लेखक है जिसने हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास पुस्तक लिखी थी। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है साथियों भी आपके लिए। तो हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास किसने लिखा था? उदय नारायण, उदय तो उदय नारायण तिवारी ने। चौरासीवां प्रश्न, हिंदी भाषा और साहित्य के लेखक हैं। तो चौरासीवां प्रश्न, हिंदी भाषा और साहित्य के लेखक कौन है? यानी हिंदी भाषा और साहित्य जो किताब है वह किसने लिखी है? आचार्य शुक्ल, भोलानाथ तिवारी या श्याम सुंदर दास? इसका सही आंसर आपका श्याम सुंदर दास। हिंदी भाषा का इतिहास के लेखक कौन है? तो इसमें से सही आंसर आपका धीरेन्द्र वर्मा। छियासीवां प्रश्न, हिंदी शब्दानुशासन के लेखक कौन है? हिंदी शब्दानुशासन के लेखक कौन है? किशोरी दास वाजपेयी जी ने हिंदी शब्दानुशासन लिखा था। तो आपका सही आंसर क्या होना चाहिए इसमें? हिंदी शब्दानुशासन के लेखक किशोरी दास वाजपेयी। तो सतासीवां प्रश्न, हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योगदान नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपको सही आंसर इसमें देना है डॉक्टर नामवर सिंह। तो हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योगदान नामक पुस्तक के लेखक डॉक्टर नामवर। इसके उत्तर सारे आपको यदि पीडीएफ मोड में आप देखते हो तो उत्तर सारे हमारे यूट्यूब चैनल में मिलेंगे। अगले प्रश्न होंगे, हिंदी किस परिवार की भाषा है? भारतीय परिवार की भाषा है। भारत में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? हिंदी है। हिंदी भाषा का जन्म किससे हुआ है? अपभ्रंश से हुआ है, आपको पता होना चाहिए। अपभ्रंश से ही जो है आधुनिक आर्य भाषाएं बनी। तो निम्नलिखित में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? तो कौन सी बोली है इसमें से? तेलुगु, ये जो है उपभाषाएं हैं। कन्नौजी, बांगरू और अवधी ये क्या हैं? हिंदी की उपभाषाएं हैं, बोलियां हैं।
हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रजभाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो इनमें से बताना आपको ब्रजभाषा जो है मध्यकाल में काव्य भाषा के रूप में काफ़ी प्रचलित थी। भारतवर्ष में हिंदी को आप किस रूप में देखते हैं? साथियों आपको बता दें संविधान में जो चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को दर्ज हुआ हमारा हिंदी राजभाषा के रूप में एक्सेप्ट किया गया संविधान में, तो हिंदी को हम राजभाषा के रूप में एक्सेप्ट करेंगे। डुडानी बोली बोली जाती है पूर्वी राजस्थान में, ब्रज बोली नाम से प्रसिद्ध है, पुरानी बंगला। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो इसमें से वो उस भाषा का नाम बताना आपको जो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, कौन सी? मराठी। गुजराती, उड़िया और सिंधी ये नहीं लिखे जाते हैं। तो एक मनई के दो बेटुए वाले कौन से है? अवधी भाषा में ये लिखा पूरा बोला गया है, आप देख सकते हैं। भ्रंश है, तो इसका सही आंसर आपका पाली। अगला प्रश्न, अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ? ब्राह्मी लिपि से। हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? देवनागरी लिपि में। वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है खड़ी बोली। हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली किसकी है? पूर्वी हिंदी की। तो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोलियां आती हैं हमने आपको पहले लेक्चर में बताया है, ये छत्तीसगढ़ी आप देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? बुंदेली, ब्रज और कन्नौजी जो है पश्चिमी हिंदी की बोलियां हैं। बघेली जो है ये नहीं है। सतवां प्रश्न, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक जो है राजभाषा संबंधित अनुच्छेद संविधान में दर्ज हैं। अगला प्रश्न, दक्षिण भारतीय हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? चेन्नई में इसका मुख्यालय बनाया गया है। हिंदी भाषा के विकास का सही अनुक्रम कौन सा है? पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट और हिंदी जो है इसका सही विकास क्रम है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन के विषय का वर्णन है। हिंदी के विकास के लिए निर्देश इस अनुच्छेद में दिए गए हैं। संघ की जो संघ में जिसकी भी सरकार होगी उनको यह निर्देश किए हैं कि वो अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन के तहत हिंदी का प्रचार प्रसार करें। इस अनुच्छेद के तहत ब्रज भाषा है क्या एक पश्चिमी हिंदी का एक रूप है। मगही किस उपभाषा की बोली है? बिहारी की। बिहारी के अंतर्गत भोजपुरी भी आता है। अगला प्रश्न, हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? तो वो किससे हुई है? सौरसैनी से। भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों को पुनः संरचना की गई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। हमने आपको बताया था साथियों उस लेक्चर में कि भाषाई आधार पर राज्य के गठन की मांग हुई और उसके बाद जैसे संविधान बना उसके बाद भाषा से संबंधित बना कि हमें भाषा किसे, जैसे पंजाब है, पंजाबी भाषा से संबंधित कि, कि पूरा पंजाब बना दिया जाए। जैसे आंध्रा है वहाँ पे अलग भाषा, जो भी तेलुगु है तेल, तेलुगु भाषा से संबंधित तमिलनाडु, ऐसे भाषाई से संबंधित राज्य बनाने की होड़ जो है उन्नीस सौ छप्पन से बनी।
भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ? आंध्र प्रदेश को। श्री रामुलु ने इसके लिए जो है आप लोग अवगत हो साथियों, कितने दिन की भूख हड़ताल की थी, उसके बाद जो है सबसे पहला भाषा आधार पर राज्य गठन हुआ आंध्र प्रदेश हुआ। बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? पूर्वी हिंदी। तो अगला प्रश्न, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया है? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है संविधान में हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया है और इसीलिए चौदह सितंबर को हम हिंदी दिवस मनाते हैं। वर्ष 1955 ईस्वी में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? वीजी खैर। कब गठित हुई थी राजभाषा आयोग? 1955 में। राजभाषा आयोग क्यों गठित हुआ था हमने आपको बताया था साथियों, क्योंकि जैसे ही हिंदी हमारा भारत आज़ाद हुआ तो हिंदी को जो है राजभाषा या राष्ट्रभाषा बनाने की होड़ हो गई थी। तो इसमें दो गुट हो गए थे। तो दक्षिण भारतीय जो भारतीय थे उनने कहा कि इंग्लिश जो है इतने सालों से हुई, क्योंकि अंग्रेज़ों ने डेढ़ सौ से दो सौ साल हमारे देश में राज किया, तो उस समय राजकाज की भाषा और जो भी प्रशासनिक भाषा थी इंग्लिश ही थी। तो इंग्लिश को इतना छोड़ना इतना आसान उस समय नहीं हो रहा था। इसके लिए एक प्लान किया गया था, मुंशी आयंगर फार्मूला, जो हमने उस वीडियो में बताया था आपको कि पंद्रह वर्षों तक जो है हिंदी इंग्लिश ही रहने दिया जाए, उसके बाद हिंदी कर दिया जाए। उनतीसवां भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं को संविधान में दर्जा मिला है? बाईस भाषाओं को। हिंदी की आदि जननी क्या है? संस्कृत है, यानी संस्कृत से ही हिंदी बना है, संस्कृत से ही हिंदी बना हुआ है। आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2007 ईस्वी का आयोजन कहाँ हुआ था? न्यूयॉर्क में। निम्नलिखित में से कौन भारतीय परिवार की भाषा नहीं है? मलयालम, जबकि मराठी, गुजराती, हिंदी जो है साथियों भारतीय परिवार की भाषा है। सबसे बड़ा भाषा परिवार कौन सा है हमारा? भारतीय परिवार है, आपको याद रखना है भी। हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? चौदह सितंबर को मनाया जाता है। इसका सही आंसर आपका। विकास की दृष्टि से प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम बताइए। प्राकृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, फिर आता है हिंदी। तो आपको याद रखना है संस्कृत, पाली, प्राकृत, अवहट्ट और हिंदी आता है। तो इस तरह से पाली जो है प्राकृत से पूर्वकालीन अवस्था का नाम हुआ। पैंतीसवां प्रश्न, पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही क्रम है खड़ी बोली और बुंदेली। अर्धमागधी अपभ्रंश में से विकसित बोली है बघेली। देवनागरी लिपि का जो सही अनुक्रम है आपको देना है। आपको पता होगा साथियों कि देवनागरी लिपि का भी विकास किससे हुआ? जो अधिकतर लिपियां हैं भारतीय उनका लिपा लिपि ब्राह्मी लिपि से ही ली गई है। तो देवनागरी लिपि का सही विकास क्रम ब्राह्मी लिपि, गुप्त लिपि, फिर नागरी लिपि बनी, फिर देवनागरी लिपि बनी।
तो साथियों हमने 120 130 प्रश्न इस वीडियो में आज डिस्कस किया। आपको यह वीडियो कैसी लगी इसे हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और जो भी हमारे तैयारी वाले कैंडिडेट हैं उनको इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और इस वीडियो को प्राप्त करने के लिए आपको हमारे व्हाट्सएप में आना होगा। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको दे देते हैं यहाँ पे seven five double zero six two seven double nine two, यहाँ पे फ्लैश हो रहा होगा आपको, इसमें आप आइएगा, इस पीडीएफ को हमसे प्राप्त कर सकते हैं। और आगे भी इस तरह के लेक्चर हमारे चैनल के द्वारा आपको देते रहेंगे हम डे बाय डे। तो बने रहेगा हमारे चैनल के साथ, अपनी भी तैयारी करते रहेगा और अपनी जांचिए इन प्रश्नों से, और आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो थैंक यू एवरीवन, आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, विदा लेते हैं आज आपके इस वीडियो को देखकर। तो कल मिलते हैं ऐसी अच्छी ताज़ी वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहेगा और अपनी तैयारी में लगे रहेगा। जय हिंद। नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना।